हेलो दोस्तों, आपने एक बार फिर यूट्यूब की सबसे बेहतरीन वीडियो पे क्लिक कर दिया। दोस्तों एक बार फिर मैं आप लोगों के लिए अच्छी खबर लेकर आ गया हूँ, जो अभी अभी आपका सेकंड शिफ्ट का आज का TPO AWO का यानी दिल्ली हेड कांस्टेबल का जो भी आपका एग्ज़ाम हुआ है, तो दोस्तों ये पेपर आपका बिल्कुल बेहतरीन आ गया है। और दोस्तों अगर आज आपने यह वीडियो पूरा देख लिया, हंड्रेड परसेंट आप लोग सिलेक्शन के करीब हो, क्योंकि यहाँ से आपके पाँच से छः सवाल थर्ड शिफ्ट में यहाँ पर रिपीट होंगे। ठीक है गाइस, जल्दी से देख लेते हैं क्या क्या सवाल आपके पूछे गए, सभी को मैं ट्रिक से करा देता हूँ। आगे बढ़ लेते हैं, पूरी जानकारी ले लेते हैं। तो दोस्तों अगर आप किसी गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, सभी सब्जेक्ट को ट्रिक से पढ़ना चाहते हो, नीचे लाल कलर का बटन दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, बेल को ऑल कर लेंगे, ताकि सभी नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलता रहे। देख लेते हैं क्या क्या सवाल आज की सेकंड शिफ्ट में पूछे गए। तो दोस्तों पहला सवाल आपके सामने है, मंत्रिपरिषद सामूहिक रूप से किसके प्रति उत्तरदायी है, यह आपको बताना था। राइट आंसर हो जाएगा सवाल का लोकसभा। लोकसभा आपका करेक्ट आंसर चला जाएगा। जो भी सवाल बताऊंगा रियल सवाल बताऊंगा, एक एक सवालों को ध्यान से देखते हुए चलना है। अगला सवाल देख लेते हैं। ये सवाल भी बिल्कुल बहुत आसान पूछ लिया गया, चार ऑप्शन आपके सामने थे। ठीक है, टिहरी बांध योजना कौन सी नदी पर है? तो चार प्रकार की नदी दी गई थी, आपका राइट आंसर हो जाएगा भागीरथी नदी, यही आपका करेक्ट आंसर चला जाएगा। नेक्स्ट देख लेते हैं, भारत में पहली जनगणना कब की गई थी? तो ये आपको चार ऑप्शन दिए गए थे, तो इनमें से दोस्तों बतानी थी आपको पहली जनगणना कब की गई थी। राइट आंसर हो जाएगा आपका, करेक्ट आंसर हो जाएगा अठारह सौ इकहत्तर में, अठारह सौ इकहत्तर आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देख लेते हैं। उम्मीद करता हूँ सभी प्यारे बच्चे वीडियो को लाइक करते हुए जरूर चल रहे होंगे और आप लोग नीचे लाल कलर का बटन दबाकर चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेंगे। अगला सवाल देख लेते हैं, इसमें भी आपके चार ऑप्शन दिए गए थे। वायुमंडल घटना के अध्ययन को क्या कहा जाता है? राइट आंसर हो जाएगा आपका मौसम विज्ञान। मौसम विज्ञान आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। एक सवाल ये भी पूछा गया, वह देश जो एशियाई युवा खेल दो हज़ार इक्कीस की मेजबानी की थी, तो दोस्तों ये कौन से ने की थी? ये की थी आपकी चाइना ने। चाइना आपका करेक्ट आंसर चला जाएगा। नेक्स्ट देख लेते हैं। तो दोस्तों आपको ये बताना था, भारत का वह राज्य जिसने सबसे पहले राष्ट्रीय बायोफ्यूल पॉलिसी लागू की, ये की राजस्थान राज्य ने। दोस्तों अगर अब आपने यह वीडियो पूरा देखा, सौ परसेंट आप लोग सिलेक्शन के करीब हो, मम्मी पापा का सपना पूरा करना चाहते हो, वीडियो को लाइक करके जरूर जाना, आपकी मेहनत जरूर सफल होगी। अगला सवाल देख लेते हैं।
एक सवाल ये भी पूछा गया, बयालीसवें संविधान संशोधन विधेयक संबंधित है। तो दोस्तों ये किससे संबंधित है? जो भी आपके फंडामेंटल राइट है, मौलिक अधिकार है नागरिकों के, यानी fundamental right of the people of the country, यही आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट एक सवाल आपका ये भी ये पूछ लेगा रीजनिंग का, या मान के चलते इस मैथ का सवाल मान सकते हो। तो ये सीरीज का सवाल था, ये आपको बतानी थी संख्या क्या होगी। इनका अंतर कितना है दस का, इनका अंतर कितना है बीस का, ठीक है। अगला अंतर मान के चलते हैं हम तीस का, और इससे अगला अंतर मान के चलते हैं चालीस का। अब आप लोग यहाँ पर देखो, अगर आप लोग पचपन में तीस जोड़ोगे तो यह आएगा पिचासी। अब पिचासी में चालीस जोड़ो तो ये आपका एक सौ पच्चीस आ रहा है, ठीक है। तो यानी यही आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ये आपका पिचासी हो जाएगा। कौन सी संख्या? जो ये लुप्त संख्या है। राइट आंसर हो जाएगा आपका एटी फाइव। एटी फाइव आपका करेक्ट आंसर चला जाएगा। इस प्रकार आप लोग ये सवाल कर सकते थे। करेक्ट आंसर हो जाएगा इस सवाल का, आप लोग करके देख लेना, एटी फाइव आपका राइट आंसर होना चाहिए, ठीक है। लाइक भी कर रहे होंगे आप नीचे और सब्सक्राइब भी कर देंगे सभी गवर्नमेंट एग्जाम के ट्रिक के लिए। आगे बढ़ लेते हैं अगला सवाल। एक सवाल दोस्तों ये भी बेहतरीन पूछा गया, अगर आप ये सवाल करके गए तो दोस्तों हंड्रेड परसेंट आप लोगों को यहाँ पर ये सवाल अगले शिफ्ट में जरूर मिलेगा, इंपॉर्टेंट लगा लो। मैं इसको करके दिखा देता हूँ। ए बी सी डी में जो आपका टी है, टी कौन से नंबर पे है पीछे से, जैसे जेड वाई ऐसे आपका पीछे से टी कौन से नंबर पे आता है, तो ये आता है सातवें नंबर पे, तो ये सात इसका कोड हो जाएगा, ठीक है। तो ये कोड हमें मिल गया। अब ये आर पीछे से कौन से नंबर पे आता है, आर आता है आपका नौवें नंबर पे, ठीक है। तो आर का कोड हो जाएगा नौ नौ नौ, तो ये आपका करेक्ट आंसर चला जाएगा। इस प्रकार आप लोग ये सवाल कर सकते थे। इसका आपको बताना क्या था इसमें, इसका कोड ये है तो इसका कोड क्या होगा, तो इसका कोड हो जाएगा ट्रिपल नाइन। ट्रिपल नाइन आपका करेक्ट आंसर चला जाएगा। नेक्स्ट देख लेते हैं अगला सवाल, बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है। एक सवाल ये भी बहुत इंपॉर्टेंट पूछा गया गाइस, ये सवाल आपका अगले पेपर में जरूर आएगा। कितना आसान सवाल है। दो संख्याओं का अनुपात आपको दिया गया है, उनका में से आपको दिया गया है एच सी एफ, आपसे लेसा पूछा है यानी एलसीएम आपसे पूछा है। देखो कैसे करेंगे, ये दो संख्याएं हैं तीन अनुपात चार, एक मान लेंगे तीन एक्स, एक मान लेंगे चार एक्स, इनका अंतर कितना है एक्स। यही आपका क्या हो जाएगा, इसका हाईएस्ट कॉमन फैक्टर हो जाएगा, एच सी एफ हो जाएगा। इसकी वैल्यू कितनी दी गई है चार, तो एक्स की वैल्यू आ गई चार। अब चार की गुणा यहाँ पे कर देंगे, यहाँ पर कर देंगे, यहाँ पे कर देंगे, तो चार तीन बारह, क्या आएगा आपका यहाँ पे, क्या आ जाएगा चार तीय बारह, चार चौक सोलह, ये आपकी संख्या आ गई। इनका एलसीएम क्या आएगा ये आपको बताना है। बारह और सोलह का एलसीएम कितना होगा आप लोग यहाँ से देख सकते हो, ये हो जाएगा आपका अड़तालीस आना चाहिए, क्योंकि चार तीय बारह और चार चौक सोलह। अब आप लोग देखोगे यहाँ से ये चार यहाँ पर पहले आ गया, ये तो हटा दो। अभी सोलह की इस चार गुना चार की गुना यानी इस सोलह की गुना तीन में कर दीजिए, जो ये सोलह आया तो ये आपका जो इसका एलसीएम आएगा निकल के ये आ जाएगा फोर्टी एट, यही आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। आप लोग इस प्रकार ये सवाल करके आ सकते थे। उम्मीद करता हूँ कि आपने लाइक भी कर दिया होगा और नीचे लाल कलर का बटन दबाकर सब्सक्राइब भी कर लिया होगा। अब ये वीडियो जो बच्चा देख के जाएगा उसी का सिलेक्शन होगा। आगे बढ़ लेते हैं, अगला सवाल भी देख लेते हैं। ये सवाल आप लोग करके चले जाना। एक धावक है जो 200 मीटर की रेस को 24 सेकंड में पूरा करता है, तो उनकी किलोमीटर में गति बताइए। देखो speed equal to distance upon time होता है, तो डिस्टेंस कितना है 200 और टाइम कितना है 24, तो 200 बटे चौबीस ये आपकी स्पीड आ जाएगी, 200 बटे चौबीस। ये आपका किस में है, ये आपका है मीटर पर सेकंड में। इसको किलोमीटर पर आवर में बदलने के लिए अठारह बटे पाँच से गुणा कर देंगे, तो छत्तीस छह चौक चौबीस, छत्तीस अठारह, ठीक है, पाँच से काटेंगे चालीस बार, चार से काटेंगे दस बार, तो दस तीय तीस, तीस किलोमीटर पर आवर आपका राइट आंसर हो जाएगा। थर्टी किलोमीटर पर आवर आपका करेक्ट आंसर चला जाएगा। आप लोग इस प्रकार ये सवाल करके आ सकते थे। आगे बढ़ लेते हैं।